नीतीश कुमार की पार्टी अब बिहार के सारे विधानसभा क्षेत्रों में जाएगी, वहां पर विधानसभा सम्मेलन होगा और पूरे 243 विधानसभा में जा जाकर जदयू लोगों को यह बताएगी कि उनके पार्टी ने उस विधानसभा के लिए क्या किया है। एक खास नंबर भी रखा गया है और वो नंबर है 225। इस 225 नंबर का मतलब पहले समझ लीजिए और उसके बाद आपको हम जदयू का वो प्लान बताएंगे जिसको मास्टरप्लान कहा जा रहा है। और इसी मास्टरप्लान के साथ जदयू 2025 के चुनावी जंग का ऐलान करेगी। और ये जो नंबर 225 हमने आपको बताया, ये वो नंबर है जिन सीटों पर जीत के लिए जदयू इस बात कड़ी मशक्कत करने वाली है। जदयू पिछले बार विधानसभा चुनाव में बहुत पिछड़ गई थी, सबको पता है। और इस बार नीतीश कुमार और उनके जो साथी हैं वो बिल्कुल ऐसा नहीं चाहते हैं कि जदयू पिछड़े या फिर जदयू का हाल पिछले साल जैसे चुनाव जैसा हो जाए। और इसीलिए इस बार अलग-अलग विधानसभा क्षेत्रों में विधानसभा सम्मेलन करने का फैसला लिया गया है। अब ये विधानसभा सम्मेलन कैसे होगा ये समझ लीजिए। हर विधानसभा में एक जदयू सम्मेलन करवाएगी, मीटिंग जैसा। वहां पर पटना से एक अधिकारी जाएगा जो उनके अंदर का आदमी होगा। उसके अलावा जो वहां के विधायक होंगे वो रहेंगे, संभावित एमएलए जो प्रत्याशी होने वाले हैं वो भी रहेंगे। और वहां पर इस बात पर चर्चा होगी कि आखिर जदयू ने उस विधानसभा क्षेत्र के लिए क्या-क्या किया है, जदयू ने कितने पैसों का आवंटन उस क्षेत्र के लिए किया है, जदयू ने क्या विकास का काम किया है। नीतीश कुमार के बातों को उस सम्मेलन के जरिए उस विधानसभा के लोगों तक पहुंचाया जाएगा। और जो खबर आई है उसके अनुसार दिसंबर के आखिरी आखिरी तक लमसम लमसम जगह पर विधानसभा सम्मेलन हो जाएगा। इसके अलावा ये खबर भी चल रही है कि जिलावार सम्मेलन भी होने वाला है, मतलब कि हर जिला में जदयू एक सम्मेलन कराएगी। इससे दो तीन बातें होंगी। पहली तो जदयू को इस बात की क्लैरिटी मिल जाएगी कि लोग अभी क्या सोच रहे हैं, लोग वोट करने के लिए जाएंगे तो उनका क्या मुद्दा रहेगा, उसी पर अगले एक साल काम होगा। इसीलिए दिसंबर से पहले ही जो विधानसभा सम्मेलन होने वाला है वो हो जाएगा। जो जिला वाला सम्मेलन है उसको भी जल्द से जल्द करवाने का प्रयास हो रहा है। और ये सब इसीलिए हो रहा है ताकि लोगों तक नीतीश कुमार के काम को, लोगों तक नीतीश कुमार के सोच को और लोगों तक नीतीश कुमार के बात को पहुंचाया जा सके। तेजस्वी यादव जिस तरीके से अपना माहौल बनाए हुए हैं, सोशल मीडिया से लेकर ग्राउंड तक, जहां भी देखिएगा उनके कार्यकर्ता इस बात की जुगत में लगे हैं कि कैसे भी लोगों को इस बात के लिए कन्विंस कर लिया जाए कि अगर कोई बिहार को सुधार सकता है तो वो तेजस्वी यादव ही है। और अब नीतीश कुमार की पार्टी को भी यह समझ में आ गया है कि पिछला बार वाला परफॉर्मेंस नहीं करना है, पिछले बार से बेहतर परफॉर्म करना है, 43 सीट से ज्यादा लाना है, तो हमको भी लोगों के पास जाना पड़ेगा, उनसे जाकर मिलना जुलना पड़ेगा, उनका बात समझना पड़ेगा। और इसीलिए जदयू का ये मास्टरप्लान तैयार हो रहा है।
उनका सीधा सीधा टारगेट यही है कि कैसे भी एनडीए को जो 225 जादुई नंबर है वहां तक पहुंचाना है और 225 सीटों का ख्वाब देखने वाली जदयू, आप एनडीए भी कह सकते हैं, अब अलग अलग विधानसभा जाकर सम्मेलन करवाएगी, लोगों से जुड़ने को कहेगी और कहेगी कि भाई देखो नीतीश कुमार ने आपके क्षेत्र के लिए इतना काम किया है। अलग अलग विधानसभा सम्मेलन से यह भी होगा कि लोग सीधा कनेक्ट करेंगे। एक मीटिंग होता है अगर प्रदेश स्तर पर तो लोग सीधा कनेक्ट नहीं करते हैं, लेकिन अलग अलग विधानसभा का सम्मेलन होगा तो सीधा कनेक्शन फील होगा। नीतीश कुमार के पार्टी के पदाधिकारी जो पटना से जाएंगे अलग अलग विधानसभा में, वो वहां पर देखेंगे कि यहाँ के लोगों का मुद्दा क्या है, उस हिसाब से नेताओं को ब्रीफ किया जाएगा कि आपको लोगों के बीच में जाकर क्या बोलना है, कैसे अपना प्रचार करना है। और 2025 के लिए अब ये सब कुछ जदयू जल्द से जल्द कर लेना चाहती है, क्योंकि उनको भी पता है कि तेजस्वी यादव लगे हुए हैं और तेजस्वी यादव का जो इस बार का बॉन्ड है लोगों से और उनका, वो बड़ा ताकतवर दिख रहा है। मिला जुला कर विधानसभा सम्मेलन, जिला वाइज सम्मेलन और ये जदयू के लिए इससे क्या फायदा होगा, ये देखने वाली बात होगी। भविष्य के गर्भ में ये बात है, इस पर कोई अपडेट आएगा हम आपको इत्तला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत है, फिर अगले खबर के साथ मुलाकात होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।